शोपिया के रेशिन गरी में आज वहां के स्थानिय लोगों को गाड़ी के साथ एक व्यक्ति का जला हुआ शव मिला मरे हुए व्यक्ति की पहचान कुलगाम के यारीपुरा के मुहमद यूसुफ शेक के बेटे शाह नवाज एहमद शेक के रूप में हुई है शव मिलते ही स्थानिय लोगों ने इस बात की सूचना पुलीस को दी जो की मौके पर पहुची पुलीस ने जले हुए शव और गाड़ी दोनों को बरामत किया जानकारी के अनुसार शाह नवाज एहमद शेक की आकसमिक मौत उसके गाड़ी के पूल के साथ टकर लगने के बाद गाड़ी पर बिजली की तार गिरने से हुई पुलीस ने मामला दर्च कर आगे की जान शुरू कर दी है चलना है अगर वक्त से आगे बदलना है अगर नजरिया तो चलते रहिये बस वक्त के साथ हम दिखाते हैं सबसे पहले बेशक हो छोटी का बरिया बड़ी वक्त इंडिया यही वक्त है